स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में। तो आज के वीडियो में देखेंगे टेन क्लास का भूगोल पहला चैप्टर संसाधन एवं विकास का मोस्ट इम्पोर्टेंट सब्जेक्टिव क्वेश्चन, जो कि थ्री एंड 5 Marks के लिए आ सकता है। ठीक है, इससे पहले दो वीडियो दे चुके हैं, एक में एमसीक्यू पूरा कंप्लीट कराएं, एक में 2 Marks वाला क्वेश्चन शॉर्ट आंसर क्वेश्चन बताएं, लघु उत्तरीय प्रश्न। आज के वीडियो में लघु दीर्घ उत्तरीय प्रश्न देखेंगे, जो कि 3 Marks के लिए क्वेश्चन पूछ सकता है और 5 Marks के लिए यहाँ से क्वेश्चन पूछ सकता है। ठीक है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देने वाले हैं, इसलिए वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, क्योंकि पिछले एग्जाम सब में जो जो क्वेश्चन जैसे जैसे क्वेश्चन आया है उसी के हिसाब से क्वेश्चन आपको यहाँ पर प्रोवाइड कर रहे हैं। पहला क्वेश्चन है, भारत, भारत में भूमि उपयोग प्रारूप का वर्णन करें। वर्ष 1960-61 से वन के अंतर्गत क्षेत्र में महत्वपूर्ण वृद्धि नहीं हुई, इसका क्या कारण है ये बताना है। तो भूमि उपयोग का पूरा वर्णन करना है और 1960-61 में वन के अंतर्गत वन जंगल में कोई वृद्धि नहीं हुई, क्यों नहीं हुई वो बताना है। तो देखो इसका आंसर क्या लिखना है, भारत का कुल भौगोलिक क्षेत्रफल 32.8 लाख वर्ग किलोमीटर है। 32.8 लाख वर्ग किलोमीटर पूरा भारत का क्षेत्रफल है, भौगोलिक क्षेत्रफल, जिसका 93% भाग का ही भूमि उपयोग आंकड़े उपलब्ध है। तो इतना इतना में से 93% भाग जो है उसका भूमि का उपयोग है, ये आंकड़ा उपलब्ध है, बाकी 7% पता नहीं क्या है। ठीक है, जिसका विवरण निम्नलिखित है। ये जो सन 93% है उसका विवरण यहाँ पे दिया हुआ है। देखिए उसमें से भारत के कुल क्षेत्रफल के 51% भाग पर कृषि की जाती है, है ना। पूरा भूमि का विवरण देना है तो 51% भाग में खेती की जाती है। यदि इसमें परती भूमि को भी शामिल कर दिया जाए तो वह बढ़कर 54% हो जाएगा, यानी 3% परती भूमि है। परती भूमि किसको बोलते हैं? जिसमें खेती किया जा सकता है लेकिन करा नहीं जाता है। कर सकते थे, होता फसल वहाँ, लेकिन छोड़ दिया जाता है, तो उसको परती भूमि कहते हैं, है ना। तो अगर परती भूमि को भी मिलाएंगे तो 54% हो जाएगा। दूसरा, वनों के अंतर्गत भूमि का हिस्सा लगभग 22% है। वन कितना, जंगल कितना है भारत में, 22% लगभग है, जो कि पारिस्थितिकी संतुलन के लिए आवश्यक 33% से काफ़ी कम है, जो कि मतलब सही सलामत पारिस्थितिक तंत्र को बनाए रखने के लिए 33% होनी चाहिए वन, लेकिन है मात्र 22%, जो कि बहुत कम है, जिसके कारण पर्यावरण संतुलन गड़बड़ होते चला जा रहा है और प्रदूषण बढ़ते चला जा रहा है और अन्य जीव जंतु नष्ट होते चले जा रहे हैं ना। हमारे देश में 4% चारागाह भूमि है जिसमें गाय बकरी चर सकता है। यद्यपि भारत में पशुओं की जनसंख्या विश्व में सर्वाधिक है, अतः पशु संख्या का अनुपात में चारागाह भूमि भी कम है। तो भारत में पशुओं की संख्या की बात करें तो पूरी दुनिया में सबसे अधिक पशु पाए जाते हैं झारखंड में, झारखंड बोलते हैं भारत में, लेकिन मात्र 4% ही चारागाह भूमि है, जो कि कम है जनसंख्या के आधार पर, जनसंख्या के हिसाब पर।
ख नंबर, चौथा नंबर लिखना है, लगभग 6.2% भूमि जो है वो बंजर भूमि है, जिसमें खेती बाड़ी नहीं होती है, जो कृषि के लिए अयोग्य है, मतलब खेती बाड़ी नहीं होती है। इसके अतिरिक्त शेष जो भूमि है वो गैर कृषि कार्य जैसे बस्ती, नगर, नदी, तालाब, सड़क, रेलमार्ग, मस्जिद, मंदिर आदि के अंतर्गत उपयोग में आते हैं। ठीक है, समझ में आया। इक्यावन परसेंट भाग खेती किया जाता है इक्यावन में, प्रति भूमि को मिला दिया जाए तो चौवन, और वन जंगल है बाईस परसेंट में, चारागाह है चार परसेंट में, और लगभग छः पॉइंट दो परसेंट भूमि बंजर है। और बाकी बात जो जमीन बच रहा है उसमें है गैर कृषि कार्य जैसे बस्तियां बसी हुई है, नगर, घर, नदी, तालाब, सड़क, रेलमार्ग, मंदिर, मस्जिद, ये सब है ना। और फिर क्वेश्चन में कहा था कि उन्नीस सौ साठ इकसठ के बाद वनों के अंतर्गत कोई वृद्धि नहीं हुई, क्यों, वो बताना है। तो इसका पहला कारण है भारत में तीव्र जनसंख्या वृद्धि के कारण अतिरिक्त जनसंख्या के भरण पोषण के लिए भूमि का उपयोग किया जा रहा है। तो पेड़ पौधा कहाँ से लोग लगाए गए, जनसंख्या बढ़ते जा रही है, जनसंख्या बढ़ रहा था और पेड़ पौधा लगाने की जगह वन की बढ़ोतरी की जगह क्या हो रहा है, वनों की कटाई की जा रही है ताकि उसमें बस्तियाँ बसाया जाए, ताकि वहाँ से रोड निकाला जाए, ताकि वहाँ पर रेलवे लाइन बिछाया जाए, ताकि वहाँ से फैक्ट्री वहाँ पर बनाया जाए कुछ, है ना। तो इन सभी कार्यों के लिए वनों की कटाई लगातार बढ़ रही है, अंधाधुंध कटाई हो रही है। जहाँ तक बढ़ने की सवाल है ये हो ही नहीं सकता है, बढ़ने का कोई उपाय ही नहीं है। ठीक है, वनों की अंधाधुंध कटाई हुई है तथा अपेक्षाकृत नए पेड़ कम लगाए गए हैं। एक लाख पेड़ कटा है तो दो पेड़ लगा लेता है, फोटो खिंचाता है, पेड़ लगा रहे हैं है ना, तो इससे काम नहीं चलेगा। उद्योगों का विस्तार, खनन, बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाओं के विकास के कारण वनों का ह्रास हुआ है, है ना। उद्योग में विस्तार हुआ है, खनन का कार्य हुआ है, खनन में भी पेड़ पौधे कट रहे हैं, और बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना, बहुत सारा बड़े बड़े परियोजनाएं हैं नदी घाटी परियोजना, उसमें भी पेड़ पौधे कट रहे हैं, बांध बन रही सब में, है ना। तो पेड़ की जहाँ तक हर संभव मतलब कटाई हो रही है, लेकिन विस्तार की बात जहाँ तक है तो विस्तार ना हो रही है, ना होने के कोई गुंजाइश लग रहा है। नगरों, बस्तियों, सड़कों एवं रेल मार्गों के विस्तार के कारण भी वन क्षेत्र में विस्तार में कभी कमी आई है, है ना, कमी आई, वन क्षेत्र के विस्तार में कमी आई, क्योंकि वही नगर, सड़क, रेल मार्ग, नगर ये सब बस बस रहे हैं तो वन कट रहा है, बढ़ेगा कहाँ से। अगला क्वेश्चन है, पूर्वी तट के नदी डेल्टाओं पर किस प्रकार की मृदा पाई जाती है। इस प्रकार की मृदा की तीन मुख्य विशेषता बताना है। कहाँ पर, पूर्वी तट के नदी डेल्टाओं पर। तो इसका आंसर हो जाएगा, ये थ्री मार्क्स के लिए क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट। पूर्वी तट के नदी डेल्टाओं में जलोढ़ मृदा पाई जाती है। इस प्रकार की मृदा का मुख्य विशेषता है, पहला, जलोढ़ मृदा का निर्माण नदियों द्वारा लाए गए अवसाद से होता है, है ना, ये पहला विशेषता। दूसरा, जलोढ़ मृदा सभी फसलों के लिए उपयुक्त है, सभी तरह का फसल इसमें होता है और काफ़ी उपजाऊ होता है। तीसरा, यह देश की महत्वपूर्ण मृदा है जो देश के एक विस्तृत क्षेत्र में फैली हुई है। अगला क्वेश्चन तीसरा नंबर, प्रौद्योगिकी और आर्थिक विकास के कारण संसाधनों का अधिक उपयोग कैसे हुआ है। पहला इसका लिख सकते हैं आंसर, संसाधनों का अधिक उपयोग प्रौद्योगिकी और आर्थिक विकास से संबंध है। प्रौद्योगिकी के विकास के कारण संसाधनों का दोहन भरी पैमाने पर संभव हुआ तथा आर्थिक विकास के लिए अधिक से अधिक संसाधनों का आवश्यकता पड़ी।
दूसरा, संसाधनों की उपलब्धता अपने आप में विकास का कारण नहीं बन सकती जब तक कि उसे उपयोग में लाने के लायक प्रौद्योगिकी एवं कौशल का विकास नहीं किया जाए। जैसे जैसे प्रौद्योगिकी का विकास होता गया, संसाधनों का दोहन भारी पैमाने पर किया जाने लगा, है ना। तो संसाधन का अधिक से अधिक उपयोग हो रहा है जैसे जैसे प्रौद्योगिकी और आर्थिक विकास हो रहा है, देश जैसे जैसे विकास कर रहा है। जितना अधिक जन संसाधनों का दोहन हुआ, आर्थिक विकास भी उतना आगे बढ़ा। औपनिवेशिक काल में संसाधनों का दोहन बड़े पैमाने पर हुआ क्योंकि साम्राज्यवादी देशों ने अपने उच्च प्रौद्योगिकी के माध्यम से संसाधनों का दोहन किया। इससे साम्राज्यवादी देशों की आर्थिक स्थिति सुदृढ़ यानी मजबूत हुई, भले ही इसका लाभ उपनिवेशकों को प्राप्त नहीं हुआ। अगला क्वेश्चन चार नंबर, संसाधन के संरक्षण क्यों आवश्यक है? Most important question five marks के लिए एग्जाम की दृष्टि से। कृषि के लिए जो भूमि है वो कम पड़ते चला जा रहा है और कितनों पैसा रहे, अगर खेती ना हो, फसल ना उगे तो खाओगे क्या? पैसा खा के पेट तो नहीं भरेगा। और जितना भी खाने वाला चीज़ है वो बनता क्या चीज़ है? ऐसा नहीं सोचिए कि खेती नहीं करेंगे तो आप दुकान से खरीद के खाएंगे, तो दुकान में कहाँ से आएगा? बिस्कुटें खाइएगा तो बिस्कुट क्या चीज़ से बनता है? गेहूँ से बनता है। क्या खाइएगा? जो भी चीज़ बनता है दुकान में, जो चीज़ बिकता है वो कहीं ना कहीं खेती से ही आता है, ठीक है। तो मानव आवास के कारण बसे प्रदेशों में भूमि का दुर्लभ हो गई, भूमि दुर्लभ हो गई, लेकिन यानी कि शहर धीरे धीरे गांव की तरफ बढ़ते चला जा रहा है और जो खेती उती करने का ज़मीन था वो सब ज़मीन को ही बेच बेच करके आदमी घर बना दे रहा है ना। तो इसलिए दिक्कत आने वाले समय में दिक्कत हो सकती है। इसलिए करना क्या है तो भूमि का, का योजनाबद्ध उपयोग किया जाए, भूमि कम घर बनाने में कम से कम you, use किया जाए और ऐसा नींव को मजबूत बनाया जाए ताकि घर को ऊपर बनाया जा सके, ठीक है, ज़मीन को बर्बाद ना किया जाए इस पर। दूसरा, भूमिगत जल के निरंतर उपयोग से जल स्तर नीचा हो गया है। भूमिगत जल का उपयोग से भी जल स्तर भी नीचा हो गया है ना। आजकल देखो सूखा आम बात हो गया है, मतलब पानी गर्मी के दिन में पानी मिलता ही नहीं है, कुआं सूख जाता है, नलकूप सूख जाते हैं, जिससे कृषि पर बहुत बुरा प्रभाव पड़ा। पानी ही नहीं रहेगा तो खेती कहाँ से होगी। इसलिए भूमिगत जल का संरक्षण आवश्यक है। तो एक एक चीज़ को ऐसे लिखते चलना है कि किसको संरक्षण क्यों आवश्यक, भूमि का संरक्षण क्यों आवश्यक है, क्योंकि भूमि खत्म हो रहा है, भूमि खत्म हो जाएगा तो फिर खेती बाड़ी कहाँ होगा, कृषि नहीं होगा तो खाओगे क्या। और फिर दूसरा, जल की कमी हो रहा है, जल की कमी भी बहुत बड़ा प्रभाव कृषि पर पड़ेगा। आदमी तो किसी तरह पी लेगा, खेती नहीं होगा, खेती में तो बहुत ज़्यादा पानी की आवश्यकता है, खेती नहीं होगा तो फिर पानी, पानी नहीं रहेगा तो खेती नहीं होगा, खेती नहीं होगा तो खाओगे क्या। तो जल को बचाना आवश्यक है। वनों का निरंतर कटाई से वातावरण प्रदूषित होता जा रहा है। यदि वनों के संरक्षण की ओर ध्यान ना दिया जाए तो प्रदूषण इतना अधिक बढ़ जाएगा कि मानव जीवन खतरा में पड़ जाएगा। अभी भी बड़े बड़े शहरों में, दिल्ली जैसे शहरों में देखो, ठंडी के दिनों में खासकर जाओ, सांस लेना मुश्किल है।
बहुत जल्द तीन चार साल पाँच साल के अंदर हमको लगता है वहाँ पे सिलेंडर पीठ में लाद के वो चलना पड़ेगा, ऑक्सीजन सिलेंडर, ये स्थिति हो गया है। तो वनों की कटाई से वातावरण बहुत ज़्यादा प्रदूषित हो रही है, इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाना चाहिए, ना कि पेड़ को काटनी चाहिए, है ना। जिस अगला लास्ट लिख सकते हैं चौथा नंबर, खनिज संसाधन के बारे में कि खनिज संसाधन तथा शक्ति संसाधनों को बिना कारखा के बिना कारखाने लगाना और चलाना असंभव हो जाएगा, इसलिए खनिज संसाधनों का उपयोग बड़ी सूझबूझ से। खनिज संसाधन खास करके ये अनवीकरणीय संसाधन है। क्या है? अनवीकरणीय संसाधन किसको बोलते हैं? जो खत्म हो गया एक बार, दोबारा प्राप्त नहीं कर सकते हैं। तो खनिज संसाधनों को सूझबूझ से, बड़ी सूझबूझ से कम से कम जितना कम हो सके उपयोग करनी चाहिए, क्योंकि ये एक बार ख़त्म तो दोबारा, जैसे कोयला ख़त्म तो लाखों साल लगा है कोयला बनने में, अब लाख साल का कोई इंतज़ार थोड़ी आप करिएगा। <laughs> कितना पीढ़ी कितना क्या ख़त्म, इंसान की अस्तित्व ही ख़त्म हो जाएगा उतने दिनों में। तो कोयला, पेट्रोलियम, खनिज, ये सब जो है बहुत लंबे समय अंतराल में बने हैं, लाखों करोड़ों साल लगे हैं इन सबको बनने में, और एक बार ख़त्म हो गया तो दोबारा बनना संभव नहीं है, इसलिए इसका उपयोग कम से कम करनी चाहिए, ठीक है। तो ये सब संसाधन को बचाना, संरक्षण क्यों आवश्यक है, ये पूछा था, तो इस तरह से लिख सकते हैं। अगर भारत में जलोढ़ और काली मृदाओं का ए, के वितरण में संक्षेप में लिखना है, ठीक है, जलोढ़ मृदा और काली मृदा भी। तो भारत में जैसे, भारत जैसे विशाल देश में कई प्रकार की मृदा पाई जाती है, जैसे लेटराइट मृदा, लाल मृदा, जलोढ़ मृदा आदि। तो जलोढ़ और काली मृदा के बारे में यहाँ पे लिखना है, लिखना है। तो जलोढ़ मृदा में क्या लिख सकते हैं? जलोढ़ मृदा देश के एक बड़े क्षेत्र में पाई जाती है, मुख्यतः उत्तरी मैदानों, तटीय मैदानों तथा छत्तीसगढ़ बेसिन में विशेष रूप से मिलती है। यह मृदा बहुत अधिक उर्वरक होने के कारण कृषि के लिए बहुत उपयोगी है। यह मृदा निरंतर चलने वाली नदियों द्वारा लाए गए मा, माल मसाले अर्थात रेत गाद मृत्तिका से बनती है। ऐसी मृदा सतलुज, गंगा, ब्रह्मपुत्र उत्तरी पूर्वी भारत में बहती है और महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी जो तमिलनाडु में बहती है आदि नदियों की घाटियों में अधिकतर मिलती है। उत्तरी मैदान में जलोढ़ मृदा दो प्रकार के होती है, एक है बांगर और एक है खादर। जो पुराना वाला को बांगर कहते हैं, नया वाला को खादर कहते हैं। काली मिट्टी की बात करें तो यह लावा के फैलाव से बनी हुई है, इसलिए इसका रंग काला होता है। काली मृदा महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, काठियावाड़, गुजरात, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु में पाई जाती है। काली मृदा में रे, रेगड़ मृदा को रेगड़ मृदा भी कहा जाता है। कहीं यह मृदा गहरी और कहीं कम गहरी होती है। यह मृदा काफ़ी उर्वरक होती है और कपास की खेती के लिए विशेषता उपयोगी होती है। इस मृदा में दालों आदि का उत्पादन भी उत्तम होता है। उसके बाद ये नवीकरणीय और अनवीकरणीय संसाधन में क्या अंतर है, थ्री मार्क्स के लिए क्वेश्चन पूछ सकता है। तो नवीकरणीय संसाधन इसका उपयोग बार बार किया जा सकता है, जैसे वायु, पवन, ये सब, जल, हवा, ये सब।
एक ही बात को तीन बार बोल दिए। अनवीकरणीय संसाधन, इसका एक बार उपयोग किए जाने के उपरांत दोबारा प्राप्त नहीं किया जा सकता, ठीक है। उसके बाद इसका एग्जाम्पल लिख सकते हैं। नवीकरणीय संसाधनों का उदाहरण में जल, पौधा, जीव जंतु, वन, पवन ऊर्जा, ये सब आएगा। और अनवीकरणीय संसाधन में सभी खनिज, पेट्रोलियम, ये सब है ना। मृदा का संरक्षण क्यों आवश्यक है? देखो मिट्टी बचाना भी आवश्यक है, मिट्टी नहीं रहेगा तो खेती बाड़ी कहाँ से होगा, खेती बाड़ी नहीं होगा तो आप कहाँ से रहोगे जिंदा। तो मृदा संरक्षण क्यों आवश्यक है? पहला, मृदा बहुमूल्य संसाधन है, हमारे भरण पोषण का यह सर्वप्रमुख साधन है। तो हमारा भरण पोषण जो है, हम जो इस धरती धरती पर जीवित चल रहे हैं, उसका मेन कारण मृदा है। मृदा सही है तो पेड़ पौधे वहाँ पे लग रहे हैं, पेड़ पौधे हैं तो हमें ऑक्सीजन मिल रही है, खाने को मिल रही है, तब हम जिंदा हैं, वरना इंसान कोई काम का नहीं। तो ये बहुत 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 ही बहु-, बहुमूल्य संसाधन है। समस्त वनस्पति जगत मृदा पर निर्भर, जितना भी वनस्पति है माने पेड़ पौधे सब मिट्टी पर निर्भर है, मिट्टी में ही वो सब उगते हैं। और वनस्पति जगत पर सभी प्राणी जगत निर्भर है, है ना। तो मिट्टी पर सब पेड़ पौधे हैं और जितना भी जीव जंतु है वो सब पेड़ पौधों पर निर्भर है, तो कोई भी जीव जंतु हो, कोई भी इंसान हो। तो कहने का मतलब डायरेक्टली या इनडायरेक्टली हम सभी जीव जंतु, पेड़ पौधे, इंसान सब मृदा पर ही डिपेंड है। आज भारत के विभिन्न भागों में मृदा से संबंधित अनेक समस्याएं पैदा हो गई हैं, जिनसे उनकी उपजाऊ क्षमता निरंतर कम होती जा रही है। जल, पवन और हिम प्रवाह के द्वारा मृदा के कट जाने से अथवा बह जाने से कृषि भूमि कृषि के लिए बेकार हो जा रहे हैं। तो क्या हो रहा है, पवन, जल, हिम प्रवाह के कारण मिट्टी जो है बह जा रहे हैं कट करके, अब मिट्टी बह जा रहा है, ऊपर वाला अब अंदर का बच रहा है रोगड़ सब, तो उस समय खेती नहीं होगा, है ना। मेन उपज तो ऊपर में होता है, वो सब बह जा रहा है, तो उसको बचाने की कोशिश करनी चाहिए। लगातार एक ही फसल के उगाने से भी मृदा में मौजूद कुछ विशेष तत्वों का समापन हो जाता है, मतलब ख़त्म हो जाता है, जिससे मृदा कम उपजाऊ हो जाती है। और रासायनिक उर्वरकों का अधिकांश उपयोग तथा सिंचाई की अधिकता कालांतर में मृदा को बेकार कर देती है। अतः मृदा के विषय में गहन अध्ययन, विशेष देखरेख एवं सावधानी की आवश्यकता है। मृदा के संरक्षण के विभिन्न उपायों पर बल देना अति आवश्यक है, है ना। अगला क्वेश्चन, पहाड़ी क्षेत्रों में मृदा अपरदन को रोकने के लिए, रोकथाम के लिए क्या कदम उठानी चाहिए पहाड़ी क्षेत्रों में, क्योंकि पहाड़ी क्षेत्र में ही ज़्यादातर मृदा कटता है, है ना। पहाड़ी क्षेत्रों में मृदा अपरदन को रोकथाम के लिए निम्नलिखित कदम उठानी चाहिए। पहला, वन रोपण या काफ़ी मात्रा में पेड़ों को लगाने से अपरदन की प्रक्रिया को रोकी जा सकती है। तो पेड़ पौधा ज़्यादा से ज़्यादा रहेगा तो मिट्टी का कटाव कम होगा। पेड़ों का बंजर भूमि तथा पहाड़ी ढालों पर लगाना अधिक लाभदायक सिद्ध होता है। इस ढंग से वायु का अपरदन भी रोका जा सकता है ना। तो पेड़ों को बंजर भूमि में लगाया, ज़्यादातर ढाल भूमि लगाया है ना। पर्वतीय बालों पर सीढ़ीदार खेत बनाकर और नाली का अपरदन को रोका जा सकता है। इससे जल प्रवाह का समुचित प्रयोग किया जाता है। तो सीढ़ीदार खेती बननी चाहिए, खेत बनाना चाहिए ताकि भी मिट्टी ना बहे।
तीसरा, पर्वतीय ढालों पर बांध बनाकर जल प्रवाह को समुचित ढंग से खेत के काम में लाया जा सकता है। मिट्टी रोंद बांध अवनलिकाओं या पानी से बनने वाली गहरी खाइयों के फैलाव को रोक सकते हैं। तो बांध बनाकर भी मिट्टी कटाव को रोका जा सकता है। भूमि संरक्षण के लिए आवश्यक है यहाँ हो रहे मिट्टी का अपरदन प्रसार को पहचान कर उसकी रोक के लिए संयुक्त ढंग अपनाना। तो किस तरह से मिट्टी का कटाव हो रहा है उसको पहचान करके और उस पर सही कदम उठाना, ये आवश्यक है भूमि को संरक्षित करने के लिए। मृदा का अपरदन को रोकने के लिए एक अन्य साधन भी है, पशुओं द्वारा चराई, विशेषकर पहाड़ी भागों में सीमा से अधिक ना हो। तो पशु द्वारा जो चराई हो जाता है सीमा से अधिक, जरूरत से ज़्यादा, उससे भी मिट्टी कटती है, तो उससे भी बचा जाए। संसाधन नियोजन क्या है? भारत में संसाधन नियोजन के सोपानों का विवरण दे। तो संसाधन नियोजन का मतलब होता है योजनाबद्ध तथा न्याय संगत उपयोग को संसाधन नियोजन के नाम से जाना जाता है। संसाधनों को नियोजनाबद्ध तरीके से न्याय संगत उपयोग संसाधन नियोजन कहलाता है। इसका दो कारण ये जो है आवश्यक क्यों है, तो दो कारण से आवश्यक है। क्यों? संसाधनों की मात्रा सीमित है, खत्म हो सकती है। संसाधनों का वितरण असमान है, इसलिए आवश्यक है। अब संसाधन नियोजन एक जटिल प्रक्रिया जिसमें निम्नलिखित सोपान है। क्या क्या सोपान है? पहला, देश के विभिन्न प्रदेशों में संसाधनों की पहचान कर उनकी तालिका बनाना। इस कार्य में क्षेत्रीय सर्वेक्षण, मानचित्र बनाना और संसाधनों का गुणवत्ता, गुणात्मक एवं मात्रात्मक अनुमान लगाना व मापन करना है। दूसरा, संसाधन विकास योजनाएं लागू करने के लिए उपयुक्त प्रौद्योगिकी, कौशल और संस्थागत नियोजन ढांचा तैयार करना। तीसरा, संसाधन विकास नियोजनों योजनाओं और राष्ट्रीय विकास योजना में समान समन्वय पैदा करना या स्थापित करना है। अगला, भूमि निम्नीकरण किसे कहते हैं? और दो तीन क्वेश्चन है, भागिएगा नहीं है ना, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। भूमि निम्नीकरण किसे कहते हैं? पाँच नंबर का क्वेश्चन ये है। प्राकृतिक तथा मानव निर्मित कारणों से मृदा की उर्वरक शक्ति या उपजाऊपन में लगातार होने वाली कमी को भूमि क्षरण या भूमि निम्नीकरण के नाम से जाना जाता है। भूमि क्षरण के निम्नलिखित कारण है। पहला, भूमि अपरदन। भूमि अपरदन भूमि क्षरण का प्रमुख कारण है। पवन, जल तथा हिमनद आदि भूमि के ऊपरी परत को नष्ट कर देते हैं, जिसे भूमि अपरदन के नाम से जाना जाता है। इससे मिट्टी का उपजाऊपन कम हो जाता है ना, तभी से आ रहा है मिट्टी अपरदन, भूमि अपरदन, तो उसी में से है, है ना। पवन, जल और हिमनद, हिमनद में बर्फ का नदी है ना, उससे मिट्टी अपरदन हो रहा है, मिट्टी कट रही है। भूमि प्रदूषण हो रहा है, उद्योगों से निकलने वाले प्रदूषित जल, कूड़ा करकट के एक ही स्थान पर लंबे समय तक पड़े रहने के कारण भूमि में आवश्यक तत्व जो है वो समाप्त हो, हो जाते हैं तथा भूमि उपयोग के लायक नहीं रह जाते। इसे भूमि प्रदूषण के नाम से जाना जाता है। दूसरा, दोषपूर्ण कृषि पद्धति, एक ही भूमि पर अनेक फसलों के उत्पादन से भी मिट्टी की उर्वरक शक्ति कम हो जाती है। चौथा, पशुचारण तथा वनों की कटाई, पशुओं द्वारा अति चराई तथा वन जंगलों की अंधाधुंध कटाई, पेड़ पौधों की अंधाधुंध कटाई के कारण भी भूमि का क्षरण होता है, अर्थात इसकी उपजाऊ शक्ति में कमी आती है।
तीसरा, चौथा, पांचवा नंबर हो जाएगा उद्योग धंधे। सीमेंट उद्योग के लिए चूना पत्थर की पिसाई, क्रेशर तथा चट्टानों की तुड़ाई तथा चीनी मिट्टी के बर्तन बनाने वाले में वाले में धूल उड़ाकर खेतों में जमा हो जाते हैं। उद्योगों से भारी मात्रा में, जिसके कारण परिणाम स्वरूप मृदा में उपजाऊपन कम हो जाते हैं ना। तो बड़े बड़े फैक्ट्री, चूना पत्थर पिसाई, क्रेशर, ये सबसे भी क्या हो रहा है, सीमेंट फैक्ट्री, ये सब उड़ उड़ करके मिट्टी में जा रहा है, उससे भी खराब हो रहा है और मिट्टी का उपजाऊपन कम हो रहा है। जलोढ़ मृदा का विशेषता बताना है तो तीन नंबर में ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। जलोढ़ मृदा बहुत उपजाऊ होती है। अधिकतर जलोढ़ मृदा पोटास, फास्फोरस और चूना युक्त होती है, जो इनको गन्ने, चावल, गेहूँ और अन्य अनाजों और दलहन फसलों की खेती के लिए उपयुक्त बनाती है। अधिक उपजाऊपन के कारण जलोढ़ मृदा वाले क्षेत्रों में गहन कृषि की जाती है और यहाँ जनसंख्या घनत्व भी अधिक है। सूखे क्षेत्रों में मृदाएं अधिक क्षारीय होती है। इन मृदाओं को सही उपचार और सिंचाई करने करके इनकी पैदावार बढ़ाई जा सकती है। खादर और बांगर मिट्टी में अंतर स्पष्ट करना है तो खादर क्या है, पुराना है ना, और बांगर ना कि दोनों, बांगर पुराना, खादर नया। गंगा का मैदान नई जलोढ़ मृदा को खादर कहते हैं, ठीक है, और गंगा मैदान पुरानी जलोढ़ मृदा को खादर कहते हैं, अब बांगर कहते हैं। पुरानी को बांगर याद रखें, खादर नई को। बाढ़ के समय नदी के पानी सारे क्षेत्र में फैल जाता है तथा नई जलोढ़ की परत जम जाती है। निरंतर जलोढ़ के जमे रहने से यह नीचे चबूतरा जैसा ऊंचा हो जाता है और बाढ़ के पानी यहाँ नहीं पहुँच पाती है, तो वो पुराना हो जाता है, तो वह बांगर हो गया है ना। यहाँ अधिक उपजाऊ होती है और बांगर में कम उपजाऊ होती है। यहाँ बाढ़, यह बाढ़ के मैदान का अभिन्न अंग है। यह बाढ़ के मैदान, बाढ़ यहाँ पे आता ही है, बाढ़ के मैदान का से अलग है, ऊंचा भूखंड है। मृदा अपरदन या भू क्षरण को रोकने का कुछ उपाय बताना है। पहला, पर्वतीय क्षेत्रों में सीढ़ीनुमा खेती करने से भूमि क्षरण की मात्रा को कम किया जा सकता है। दूसरा, मरुस्थलीय भाग के चारों ओर वृक्ष लगाकर भूमि क्षरण को रोका जा सकता है। तीसरा, अधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में छोटे छोटे पौधे तथा घास आदि लगाकर भूमि क्षरण को नियंत्रित नियंत्रित किया जा सकता है। चौथा, एक ही भूमि पर बदल बदल कर विभिन्न फसलों की खेती से भी भूमि क्षरण पर नियंत्रण पाया जा सकता है। चौथा, औद्योगिक इकाइयों में स्क्रबर यंत्र का उपयोग करके करने से धूल खेतों में जमा नहीं होता है तथा भूक्षरण कम होता है। उद्योगों से निकलने वाले प्रदूषण जल को बाहर निकालने के लिए पृथककारी छन्ना का प्रयोग कर भूक्षरण को नियंत्रण किया जा सकता है। यह भूमि को खराब होने से बचाने का कुछ उपाय था। इसी पर ये चैप्टर का क्वेश्चन खत्म होता है। तो यहाँ पे तेरह मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको देने का प्रयास कीजिए, जो कि थ्री और 5 Marks के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सभी क्वेश्चन को याद रखिएगा, एग्जाम की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर लेकर के। मैथ भी पढ़ाएंगे, घबराइएगा नहीं, ठीक है। बहुत ज़्यादा ठंडा है, तबीयत खराब हो गया है, खड़ा हो नहीं सकते बोर्ड में, इसीलिए नहीं पढ़ा पा रहे हैं।
लेकिन अब बहुत जल्द मैथ पढ़ाना शुरू करेंगे तो ज़्यादा नहीं, उस पाँच दिन का काम है, सात दिन का काम है, लगातार पढ़ा ख़त्म कर देंगे, ठीक है। ऐसे पूरा चैप्टर पढ़ा चुके हैं, एग्जाम की दृष्टि से खाली इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देना है तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको मिलना शुरू अब हो जाएगा, ठीक है। Thanks for watching, जय हिंद। और यह क्वेश्चन इंपॉर्टेंट सिर्फ एग्जाम की दृष्टि से नहीं है, बल्कि अपने पर्यावरण, अपना देश को बचाने की के लिए भी इम्पोर्टेंट है। तो समझिए चीज़ों को और इस पर काम करने की कोशिश करें जिस हद तक हो पाए। संसाधन के संरक्षण क्यों आवश्यक है? तो वो जनसंख्या की वृद्धि हो रही है और आर्थिक विकास के कारण संसाधनों का निरंतर उपयोग हुआ है। यदि उपभोग की यही गति रही तो एक दिन आर्थिक विकास रुक जाएगा और मानव सभ्यता की अस्तित्व खतरे में पड़ जाएगी। तो जिस कदर आज अभी के दौर में संसाधन का उपयोग हो रहा है, अगर इसी तरह संसाधन का उपयोग होते रहा, दोहन होते रहा, तो आने वाला समय में बहुत जल्द मानव सभ्यता का अस्तित्व खत्म होने के कगार पे आ जाएगा। जिस तरह डायनासोर और बाकी जीवों का अस्तित्व खत्म हो गया, उसी तरह इंसानी जीवन भी खत्म होने की कगार पर है अगर संसाधन को बचाया ना जाए, संरक्षण ना किया जाए। अतः संसाधनों का संरक्षण अनिवार्य है। संसाधनों के संरक्षण के लिए आवश्यक निम्नलिखित कारण कारणों में से यहाँ पे दिया हुआ है, निम्नलिखित कारणों से है क्यों बचाना चाहिए संसाधनों को। एक एक करके पॉइंट कर बना बना के आप लिख सकते हैं। पहला पॉइंट, मानव आवास के कारण बसे प्रदेशों में भूमि दुर्लभ हो गई है। कृषि के लिए उपयोगी भूमि पर मकान बन रहे हैं, अतः यह आवश्यक हो गया है कि उपलब्ध भूमि का योजनाबद्ध उपयोग किया जाए। अभी क्या हो रहा है, जिस ज़मीन पर खेती की जाती थी उस खेत पर भी आजकल बस्तियां बस जा रही है, मकान बन जा रहे हैं, घर बन जा रहे हैं। तो क्या हो रहा है, ज़मीन की कमी हो रही है, बस्ती बसते चला जा रहा है, बस्ती बस रहा है तो रोड बन रहा है, फैक्ट्री बन रहा है, दुकान बन रहा है, बहुत सारी चीज़ें बन रहे हैं, जिससे क्या हो रहा है कि भूमि दुर्लभ हो गई है।